नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव Edusat लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, हमारी विशेष श्रृंखला Hindi भाषा और Hindi काव्य के तहत आज हम बात करेंगे Saint Kabir Das पर। हम उनके व्यक्तित्व एवं काव्य पर विशेष रूप से टिप्पणी करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप आज के इस लेक्चर से ज़रूर लाभान्वित होंगे। मित्रों, आज के सेशन के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं Dr. Vineeta Kumari. Doctor Vineeta Kumari Swami Shraddhanand college के Hindi विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। तो आइए इनका स्वागत करते हैं और Saint Kabir Das पर विशेष रूप से चर्चा करते हैं। तो Dr. Vineeta Kumari, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद गीतिका। हम इस व्याख्यान में कबीर दास के जीवन परिचय को, उनका जन्म कब हुआ, उनका जन्म स्थान कहाँ था, उनके माता-पिता कौन थे, उनकी शिक्षा कैसी हुई, उनके गुरु कौन थे, उनका व्यक्तित्व कैसा रहा और उनकी रचनाएँ कौन सी हैं, इन बिंदुओं पर केंद्रित करते हुए आज का हमारा व्याख्यान रहेगा। तो सर्वप्रथम हम चिंतन करते हैं कि कबीर का जन्म कब और कहाँ हुआ। ये हमारे भारतीय साहित्य की सबसे बड़ी विडंबना रही कि कवियों ने, साहित्यकारों ने अपने विषय में कुछ नहीं लिखा। आत्मश्लाघा कहते हुए अपने बारे में कुछ भी ना कहना एक मान, मान्यता थी और उस आधार पर इन कवियों ने अपने विषय में कुछ नहीं कहा। प्रसंगवश कुछ चर्चा आ गई तो उसके आधार पर या उनके समकालीन अन्य जो कवियों ने उनके बारे में कहा या इतिहास से जो हम जान पाते हैं उनके आधार पर कबीर के जन्म और जन्म स्थान आदि के विषय में विद्वानों ने जानने का प्रयास किया। तो कबीर के लिए भी जब हम ये देखते हैं कि उनका जन्म कब हुआ तो उसके लिए हमारे सामने दो प्रमाण आते हैं, एक अंतः साक्ष्य के रूप में और एक बहिर्साक्ष्य के रूप में। अंतः साक्ष्य से अभिप्राय है कि कबीर ने स्वयं अपने शब्दों में, अपनी बोली में या अपनी रचनाओं में अपने विषय में कुछ कहा हो, और बहिर्साक्ष्य से अभिप्राय है कि उनके पंथ के उनके अनुयायियों ने, उनके शिष्यों ने या उनके समकालीन कवियों ने या इतिहासकारों ने जो उनके विषय में कहा वो बहिर्साक्ष्य है। तो अंतः साक्ष्य के रूप में हम जब देखते हैं तो कबीर की एक पंक्ति, कबीर के स्वयं कथन के रूप में एक पंक्ति मिलती है, सनक सनंदन जयदेव नामा, भगति करी मन उन्हीं न जाना।
यहाँ पर जयदेव और नामा, नामदेव का नाम आया है। तो कबीर दास ने भक्त शिरोमणियों के रूप में जयदेव और नामदेव का नाम लिया है। तो इससे अभिप्राय हुआ कि जयदेव और नामदेव कबीर से पूर्ववर्ती थे। और कबीर के जो अपने शिष्य थे, उन्होंने जो कबीर का रचना काल माना, उन कबीर की पंथ परंपरा में एक दोहा प्रसिद्ध है और वह दोहा कहता है, चौदह सौ पचपन साल गए, चंद्रवार एक ठाठ ठये, जेठ सुदी बरसायत को पूरन मासी तिथि प्रगट भय। इसका अभिप्राय है कि 1455 साल में, तो विक्रमी संवत 1455 और चंद्रवार एक ठाठ ठये, चंद्रवार सोमवार, कि वो सोमवार का दिन था। जेठ सुदी बर, जेठ का महीना था, ज्येष्ठ मास था और पूर्णमासी की तिथि थी। तो उस दिन कबीर दास जो है वो प्रकट हुए, उनका आविर्भाव हुआ। अब कबीर पंथ में ये जो दोहा आता है तो शोध के आधार पर जो कबीर ग्रंथावली का जिन्होंने संपादन किया है डॉक्टर श्याम सुंदर दास, तो उन्होंने चंद्र 1455 साल गए गए शब्द को देखते हुए ये विचार किया कि 1455 साल पूरे हो जाने पर, अर्थात 1456 विक्रमी संवत में इनका जन्म हुआ। तो ये श्याम सुंदर दास की मान्यता थी। परंतु डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त ने इंडियन क्रोनोलॉजी के आधार पर जब देखा, जब ज्योतिष के आधार पर गणना करके देखा, तो देखा कि चौदह सौ छप्पन में जेठ के महीने में जो पूर्णिमा थी उस दिन सोमवार नहीं पड़ता, और 1455 में ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा के दिन वही सोमवार पड़ता है। तो उसके आधार पर ये निश्चय किया गया कि उनका जन्म समय, जन्म जो है वो विक्रमी संवत 1455 में हुआ, और या ईस्वी सन में हम देखें तो तेरह सौ अठानवे ईस्वी सन में उनका जन्म हुआ। और अधिकांश विद्वानों द्वारा शोध के आधार पर अब यही तिथि मान्य है उनके जन्म की। उनके जन्म स्थान की बात करें तो उनका जन्म स्थान काशी माना जाता है। कबीर ने स्वयं भी अपनी साखियों में कई बार इसको उद्घाटित भी किया है और उनके शिष्य भी, उनके पंथ परंपरा वाले भी यही मानते हैं कि कबीर का जन्म स्थान काशी है। जैसे कबीर स्वयं कहते हैं, साचो भगत कबीर है, काशी प्रगट्यो आई। कबीर के शिष्य ही अनंत दास थे, उनकी परिचय है जिसमें लिखा है कि साचो भगत कबीर है, काशी प्रगट्यो आई। इसी तरह से एक और पंक्ति मिलती है, काशी में हम प्रगट भये रामानंद चेताए। ये काशी में इनका जन्म हुआ और रामानंद ने इनको ज्ञान दिया, इनको चेताया, इनको प्रबोधित किया। तो गुरु के रूप में रामानंद इनके गुरु स्वीकार किए जाते हैं, माने जाते हैं। इसी तरह से कबीर स्वयं अपनी साखियों में कहते हैं, तू बामन मैं काशी का जुलाहा। तो उनकी अपनी साखी में भी यही बात आती है कि मैं काशी का जुलाहा हूँ। सगल जन्म शिवपुरी गवाइया। शिवपुरी शिवपुरी भी काशी के लिए कहा जाता है, काशी को शिवपुरी भी कहा जाता है। तो सगल जन्म, सारा जन्म मैंने शिवपुरी में व्यतीत किया। तो इस पंक्तियों के आधार पर, अंतः साक्षियों और बहि साक्षियों के आधार पर विद्वानों द्वारा कबीर का जन्म स्थान काशी निश्चित किया जाता है। इसी तरह से अब हम देखें कि उनका गृहस्थ जीवन कैसा रहा, उनके माता-पिता कौन थे, उनकी जाति, उनका व्यवसाय क्या था। इसके उनके माता-पिता के विषय में मतभेद है, जनश्रुतियों का सहारा लेना पड़ता है। कबीर पंथ में एक जनश्रुति ये है कि कबीर का जन्म एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था और लोक लाज के भय से उस विधवा ब्राह्मणी ने उनका परित्याग कर दिया और काशी में ही लहर तारा का तालाब के किनारे इनको छोड़ दिया। और वहीं से एक दंपति जा रहे थे, नीरू और नीमा नाम के, और वो निसंतान थे। तो नीरू और नीमा जब उस तालाब के किनारे से जा रहे थे तो उन्होंने उस छोटे बच्चे को देखा तो गोद में उठा लिया और उसे ईश्वर का वरदान समझ करके, ईश्वर का आशीर्वाद समझ करके उनका पालन पोषण किया। तो इस तरह से इनके जो माता-पिता हैं वो नीरू और नीमा माने जाते हैं। और ये जुलाहा परिवार से थे, तो उसी जुलाहा परिवार में होने के कारण इन कबीर की जाति भी जुलाहा मानी जाती है। वैसे आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कबीर की जाति जुगी जाति मानते हैं। ये जुगी जाति जो बाद में चल करके मुस्लिम धर्म में इन्होंने स्वीकार कर लिया था और इनका व्यवसाय वस्त्र बुनना था। तो कबीर ने विरक्त जीवन नहीं जिया। वे गृहस्थ में रहते हुए, गृहस्थ के कर्म करते हुए विरक्तों का जीवन व्यतीत किया है। तो उनकी मूल साधना काम में राम की साधना थी कि काम करते हुए, सांसारिक कर्म, लौकिक कर्म करते हुए और ईश्वर का ध्यान करना। तो काम में राम उनकी मुख्य साधना थी। अब उनकी पत्नी की बात करें तो कुछ विद्वान ये मानते हैं कि कबीर ने विवाह नहीं किया था, पर डॉक्टर रामकुमार वर्मा, जिन्होंने कबीर के पदों का संकलन भी किया है कबीर के ग्रंथ संत कबीर के नाम से, तो वे अनेक साक्ष्यों के आधार पर ये मानते हैं कि कबीर ने दो विवाह किए थे। उनकी पहली पत्नी का नाम लोई था और दूसरी पत्नी का नाम रमजनिया या धनिया था। लोई के विषय में भी यही आता है कि लोई कोई का छोटी कन्या जो कंबल में, लोई में लिपटी हुई उनको कबीर को मिली थी और वह कबीर की शिष्या बनती है और बाद में चल कर के कबीर का उनके साथ विवाह भी होता है। तो इस तरह से उनकी संतान को लेकर के भी विद्वानों ने जो निष्कर्ष निकाले हैं, जो मान्यता है, उनके आधार पर कबीर की दो संतानें थी, एक पुत्र और एक पुत्री। पुत्र का नाम कमाल था और पुत्री का नाम कमाली था। कबीर के अपनी साखियों में एक साखी आती है जिसमें कबीर स्वयं कहते हैं, बूढ़ा वंशु कबू कबीर का उपजियो पूत कमाल, हरि का सिमरन छाड़ के घर ले आया माल। कि कमाल के उत्पन्न होने पर कबीर का वंश ही डूब गया। क्यों? क्योंकि उसने प्रभु की भक्ति के मार्ग को छोड़ करके और लौकिक धन संपत्ति को कमाने में ही अपना जीवन गंवा दिया। तो उपजियो पूत कमाल, तो ऐसे कमाल पुत्र उत्पन्न हुआ। तो इस साखी के आधार पर भी ये माना जाता है कि कबीर का एक पुत्र हुआ था जिसका नाम कमाल था। जहाँ तक कबीर के आर्थिक जीवन की बात करें तो कबीर ने जो अपना पैतृक व्यवसाय था वस्त्र बुनने का, उस व्यवसाय को ही स्वीकार किया था। दिन भर वो कपड़ा बुनते थे, परंतु कपड़ा बुनते हुए भी उनका ध्यान ईश्वर भक्ति में ही लगा रहता था। और कबीर का जो पारिवारिक जीवन था वह एक साधारण गृहस्थ परिवार का जीवन था।
और कबीर बड़े संतोषी वृत्ति के थे, अपरिग्रही थे, और वे तो बस ईश्वर से यही कामना करते थे, दुई सेर मांगो चूना, पाव घीव संग लूना, आध सेर मांगो दाले, मोको दोनों बखत जीवाले। स्पष्ट कहते हैं कि मुझे और कुछ नहीं चाहिए, दो ही सेर, दो सेर, चूना मतलब आटा, बस मुझे दो सेर आटा मिल जाए, पाव घी व संग लूना, और नमक और घी खाने के लिए जो ज़रूरी, जो बहुत कम से कम आवश्यक है, उतने की इच्छा वे प्रभु से करते हैं। आधा सेर मांगो दाले, दाल भी कितनी, आधा सेर, तो थोड़ा सा, बस दोनों वक्त जिवाले, मेरी दोनों वक्त की आजीविका चलती रहे, दोनों वक्त का खाना मिलता रहे, बस प्रभु से यही उनकी कामना थी। तो लौकिक ऐश्वर्यों के प्रति, धन संपत्ति के प्रति या अधिक से अधिक संग्रह करने की वृत्ति कबीर की नहीं थी। बड़ी संतोषी वृत्ति के है और संतोष वृत्ति को धारण करते हुए ही वो प्रभु से यही कामना करते हैं। तो इस तरह से मित्रों, हम देखते हैं कि उनका जो गृहस्थ जीवन था वे एक साधारण गृहस्थ का जीवन था, जिसमें उन अपने पैतृक आजीविका वस्त्र बुनने का काम करते हुए वे प्रभु भक्ति में दिन रात लीन रहते थे। और दिन में जो कमाते थे, अगर शाम को कोई साधु संत आ गया, कोई भूखा व्यक्ति आ गया जिसको अधिक आवश्यकता थी, तो वे उनको बांट देते थे, उनको खिला देते थे। तो इस तरह से कबीर अपरिग्रही वृत्ति के थे। जहाँ तक कबीर की शिक्षा की बात करें तो उस समय कोई स्कूल कॉलेज तो नहीं थे, मदरसों में भी ना कबीर गए, ना कोई काजी ना कोई पंडित उनको घर में पढ़ाने के लिए आता था। तो जो पुस्तकीय विद्या है, पुस्तकालय में पुस्तकीय विद्या, वो ग्रहण उन्होंने नहीं की। उनकी जो प्रतिभा है वो सहज प्रतिभा है, अपना जो उनका ज्ञान है वो सहज ज्ञान है, अप्रतिम ज्ञान है, और वह ज्ञान पुस्तकीय ज्ञान की अपेक्षा बहुश्रुत ज्ञान है। काशी उस समय धर्मशास्त्रों की नगरी थी। काशी में शास्त्रार्थ चला करते थे, विद्वान वहां बैठकर शास्त्रों की चर्चा करते थे। वो योगी नाथ योगी अपने योग साधना का प्रचार कर रहे थे, सिद्ध अपनी साधना करने में लीन थे, और ब्राह्मण वर्ग वो विभिन्न शास्त्रार्थों में लीन रहते थे। तो कबीर इन सब चर्चाओं को बड़े ध्यान से सुनते थे और फिर उसको मनन करते थे, मन में उस पर विचार करते थे। वे स्वयं कहते हैं, मन ही मन उपजी ना कहीं करत विचार, मन ही मन उपजी ना कहीं गया ना आया।
कि जो भी मैंने पाया है वो मन में विचार करके, चिंतन करके प्राप्त किया है। मैं किसी स्कूल कॉलेज में, किसी मदरसे में, कहीं किसी मंदिर में या कहीं मस्जिद में ज्ञान प्राप्त करने के लिए नहीं गया। वे तो स्पष्ट शब्दों में कहते हैं, मसी कागद छुयो नहीं, कलम गही नहीं हाथ, चारियों जुग को महात्म मुख ही जनाई बात। मसी होता है स्याही, कि स्याही और कलम को तो मैंने छुआ भी नहीं और कलम गही नहीं हाथ, मसी कागद छुयो नहीं, मसी को, स्याही को, कागज को तो मैंने हाथ नहीं लगाया, कलम गही नहीं हाथ, कोई कलम नहीं पकड़ी, पर चारों युगों के महात्म को मैंने जाना और वही मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया, प्रकट किया। तो इस तरह से कबीर को अक्षर ज्ञान उस रूप में औपचारिक रूप से प्राप्त नहीं हुआ था, परंतु वे शास्त्रों का अध्ययन, वेदों का, पुराणों का और सिद्धों की साधना का, इनको उन्होंने शास्त्रार्थों के माध्यम से, चर्चाओं के माध्यम से जाना और फिर उन पर चिंतन किया और उसके माध्यम से अपनी सहज प्रतिभा से, अपने सहज ज्ञान से उस पर चिंतन करते हुए अपने विचार प्रस्तुत किए और उनके विचार चिर नवीन विचार रहे और उनके ऐसे विचार जो आज भी, आज के समसामयिक संदर्भों में भी उतने ही सटीक हैं। आज भी हम देखते हैं कि कबीर की तुलना में कोई उनके समकक्ष कवि नहीं खड़ा होता। किसी को भी कोई भी दृष्टांत चाहिए तो वो कबीर में ढूंढता है। आज की जैसी राजनीतिक परिस्थितियां हैं, आज की जैसी सामाजिक परिस्थितियां हैं, जैसे धार्मिक वैषम्यपूर्ण वातावरण है, जैसी सौहार्द की आवश्यकता है, तो उसके लिए कबीर के काव्य को विद्वान देखते हैं। कबीर के काव्य में उनकी साखियों में ढूंढते हैं उसका समाधान। तो इस तरह से बिना अक्षर ज्ञान प्राप्त किए भी अपनी सहज प्रतिभा से उन्होंने जो एक अलौकिक, एक नवीन, एक सटीक ज्ञान प्रदान किया है, वो समाज के लिए हमेशा प्रासंगिक रहेगा। जैसे कि पहले भी कहा था कि कबीर ने स्वयं कहा, काशी में हम प्रगट बहे रामानंद चेताए। तो रामानंद इनके गुरु माने जाते हैं और उस समय रामानंद काशी में बड़े प्रसिद्ध थे और काशी में उनका बड़ा नाम था। तो कबीर दास के गुरु के बारे में यद्यपि विद्वानों में पर्याप्त मतभेद है, कोई मानता है कि उन शेख तकी उनके गुरु थे, कोई मानते हैं कि मानस गुरु थे उनके, कोई कहते हैं कि उनका कोई गुरु नहीं था और उस समय गुरु धारण करना आवश्यक माना जाता था और कबीर का गुरु ना होने के कारण उन्हें निगुरा कहकर चिढ़ाया जाता था और उनकी बात पर विश्वास नहीं किया जाता था। तो विभिन्न धर्म संप्रदाय वाले उनकी बात को स्वीकार नहीं करते थे। तो उस वातावरण में कबीर ने रामानंद को अपना गुरु स्वीकार किया। तो इस तरह से कबीर के गुरु रामानंद है, ऐसा अधिकांश विद्वानों की मान्यता है। कबीर की मृत्यु की जब बात की जाती है, कबीर पंथ में यह प्रसिद्ध है कि कबीर 120 वर्ष तक जीवित रहे। उनका जीवन काल जो है वो 120 वर्ष का रहा। और कबीर सिकंदर मोदी के काल में थे, उस समय शासक सिकंदर मोदी थे। और उनके साथ ही ये भी आता है कि कबीर का स्वामी रामानंद के तो वो शिष्य थे ही, और गुरु नानक देव से भी उनकी भेंट हुई थी। और गुरु नानक देव का जन्म 1526 विक्रमी संवत स्वीकृत है, सर्वस्वीकृत है। तो 1526 विक्रमी संवत में कबीर नानक जी का जन्म हुआ, तो उनसे इनकी भेंट 1555 के आसपास कभी हुई होगी। तो इस तरह से कबीर का जब 1455 हम उनका जन्म संवत मानते हैं, तो उसमें 120 वर्ष और जोड़ लें तो 1575 विक्रमी संवत उनका मृत्यु का समय माना जाता है। कबीर पंथ में ही ये एक साखी प्रसिद्ध है, संवत 1575 कियो मगहर गौन, माघ सुदी एकादशी रलो पौन में पौन। कि संवत 1575 में कबीर जो है वो मगहर चले गए। मित्रों, यहाँ भी एक जनश्रुति ये प्रचलित है, ये एक मान्यता है कि काशी में जिसकी मृत्यु होती है वे सीधा स्वर्ग में जाता है। और उस समय मगहर को ये माना जाता था, मगहर लुवन का घर है, मगहर बांगड़ देश है, कि मगहर में जाकर के अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो वे नरक में जाता है। और कबीर तो अपने समय में जितने भी अंधविश्वास प्रचलित थे, जितनी भी अंध रूढ़ियाँ प्रचलित थी, उनका डटकर विरोध करने वाले थे। और ये जो मगहर को लेकर के एक रूढ़ी, एक अंधविश्वास प्रचलित हो गया था, और काशी को लेकर के जो एक विश्वास बन गया था कि काशी में मृत्यु होगी तो सीधा स्वर्ग जाएगा। और हुआ हो क्या रहा था कि लोग उस समय कहीं भी रहते थे तो वो वहाँ से काशी आ जाते थे और करवत काशी ले लेते थे, अपनी गर्दन पर आरा चलवा देते थे ताकि काशी में मृत्यु हो जाए और वो सीधा स्वर्ग जाए।
तो इस मान्यता को, इस अंधविश्वास को तोड़ने के लिए कबीर सारा सगल जन्म शिवपुरी गंवाया। तो सारा जीवन वो शिवपुरी में, काशी में रहे, पर मृत्यु के समय वो मगहर चले जाते हैं और वहाँ जाकर उनकी मृत्यु होती है। मगहर में उनकी, और ये भी माना जाता है कि जो कबीर सारा जन्म ये कहते रहे, ना हम हिंदू ना मुसलमान, और दोनों संस्कृतियों में सौहार्द स्थापित करने का प्रयास करते रहे। वही जब उनकी मृत्यु हुई तो हिंदू कहने लगे कि वो हिंदू थे और मुसलमान कहने लगे कि वे मुसलमान थे। और जब उनकी शैया से चादर हटाई गई तो फूल मिले और आधे फूल हिंदू ले गए और उन्होंने उनकी अग्नि में दाह संस्कार किया और आधे फूल मुसलमान ले गए और उन्होंने उनकी समाधि बनाई। तो इस तरह से कबीर के जन्म, कबीर के जन्म स्थान, उनके माता-पिता, उनका गृहस्थ जीवन, उनकी शिक्षा, उनके गुरु, उनके मृत्यु आदि के विषय में मित्रों हमने जाना। अब हम देखेंगे कि कबीर का व्यक्तित्व कैसा रहा है, उनका व्यक्तित्व किस प्रकार का था। कबीर जो थे वे स्वानुभूत ज्ञान से संपन्न थे। जैसे पीछे भी चर्चा की है, पीछे भी मैंने यही कहा कि वो पुस्तकीय ज्ञान उन्होंने प्राप्त नहीं किया है, वे किसी स्कूल कॉलेज में नहीं गए हैं और पुस्तकीय ज्ञान का तो उन्होंने विरोध किया। वे अक्सर यही कहा करते थे, पोथी पड़ी पड़ी जग मुआ, पंडित भया न कोई। ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। कि पोथियां पढ़ पढ़ के केवल पुस्तकीय ज्ञान प्राप्त कर करके कोई विद्वान नहीं हो जाता। विद्वान होने के लिए, ज्ञान प्राप्त होने के लिए आवश्यकता है प्रेम को जानने की। तो प्रेम, मानव प्रेम होना चाहिए। तो ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। तो जिसने इस प्रेम तत्व को जान लिया वही पंडित है, वही विद्वान है। तो इस तरह से कबीर जो है वह अब पुस्तकीय ज्ञान की अपेक्षा स्वानुभूति को, अपनी अनुभूति को, अपने अनुभव को अधिक महत्व देते हैं। और वे क्या कहते हैं, तू कहता कागद की लेखी, तू कहता कागद की लेखी, मैं कहता आंखन की देखी।
क्या अभिप्राय है कि तुम जो कह रहे हो, तुम जो अपनी बात रख रहे हो, वो शास्त्रों को पढ़ करके शास्त्र के वचन की बात कर रहे हो। जो शास्त्रों में तुमने पढ़ा उसको तुम अपने शब्दों में कह रहे हो। तो तू कहता कागद की लेखी और मैं कहता आंखन की देखी। आंखन की देखी से अभिप्राय अपने अनुभव से मैंने जो जाना, मैंने स्वयं जो अनुभूत किया, जो समाज की स्थितियां, समाज की जो परिस्थितियां हैं, समाज में जो घटित हो रहा है, वे मैं अपनी आंखों से प्रत्यक्ष देख रहा हूँ। और जो मैं देख रहा हूँ, जो मैं अनुभव कर रहा हूँ, उसे ही मैं अपने शब्दों में प्रकट कर रहा हूँ। और जो मैं कह रहा हूँ वो पुस्तकीय ज्ञान नहीं है, वो शास्त्रों के लिखा हुआ ज्ञान नहीं है। तो इस तरह से करत विचार मन ही मन उपजी, कि मैंने तो अप एकांत बैठ करके किसी भी कोई भी बात होती है, कोई भी घटना है, कोई भी स्थिति है, तो उस पर विचार किया, करत विचार। और विचार करने पर मन ही मन उपजी, और मन में ही विचार उत्पन्न हुआ और मन में स्वतः स्वानुभूति हुई, और उसके लिए मैं कहीं गया न आया, कि मुझे कहीं जाने की आवश्यकता नहीं रही, मैं कहीं इधर उधर भटका नहीं, कहीं तीर्थ स्थानों पर नहीं गया, किसी मंदिर मस्जिद में नहीं गया, ना कहीं गया न आया। तो इस तरह से मित्रों, जो कबीर का ज्ञान है वो स्वानुभूत ज्ञान है, वे उनकी अपनी अनुभूति से जुड़ा हुआ है, वे उनके प्रत्यक्ष ज्ञान है और उसके लिए उन्हें किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। और कबीर जो कह रहे हैं वो साक्षी स्वरूप कह रहे हैं, और साक्षी का ही बना है साखी, साक्षी शब्द का ही तद्भव रूप है साखी। तो इस तरह से कबीर जो कह रहे हैं वो अपनी अनुभूति के आधार पर कह रहे हैं। तो मित्रों, अभी हमने कबीर के जीवन के बारे में थोड़ा सा जाना। अब कबीर के व्यक्तित्व की चर्चा हम आगे करेंगे थोड़े से अंतराल के साथ। कुछ देर का हम अंतराल लेंगे, उसके पश्चात हम पुनः भेंट करेंगे। धन्यवाद।
मित्रों, हम कबीर के व्यक्तित्व को जानने का प्रयास कर रहे हैं, उनकी साखियों की, उनके अपने कथनों के माध्यम से, बहिर्साक्षियों के माध्यम से। तो अभी तक हमने जाना कि कबीर स्वानुभूति पर बल देते हैं। उन्होंने जो भी कहा है अपने अनुभव के आधार पर कहा है, किसी शास्त्र को पढ़ करके शास्त्र के कथन को वो नहीं कहते हैं। कबीर की एक अन्य उनके व्यक्तित्व की विशेषता है कि वह संतोषी वृत्ति के हैं, संतोष धारण किए हुए हैं, अपरिग्रही हैं, अपरिग्रही हैं। और वे स्वयं कहते हैं, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा न रहूं साधु न भूखा जाए। कि साईं ईश्वर, हे प्रभु, बस मुझे इतना प्रदान कर दीजिए कि जिससे मेरे परिवार का, मेरे कुटुंब का भरण पोषण हो, मेरे कुटुंब का पालन पोषण हो, किसी के आगे भीख ना मांगनी पड़े, बस इतना मिले कि मेरे कुटुंब का पालन हो जाए, मैं भी भूखा ना रहूं।
और साधु न भूखा जाए, कि मेरे द्वार पर कोई सज्जन आता है, कोई संत आता है, कोई साधु आता है तो वह भी भूखा ना जाए, बस इतने की कामना करते हैं। और पहले भी जैसा कि हमने कहा था, कबीर स्वयं कहते हैं, दुई सेर मांगो चूना, पाव घीव संग लूना, आध सेर मांगो दाले, मोको दोनों बकत जिवाले। तो ये है उनकी संतोष वृत्ति, ये है उनका अपरिग्रह कि वो कुछ और नहीं चाहते हैं, किसी और चीज़ की कामना नहीं करते हैं। और जो धन संपत्ति के पीछे भाग रहे थे, जो अधिक से अधिक संग्रह करना चाहते थे, जो चाहते थे कि सब कुछ मुझे मिल जाए, उनको संबोधित करते हुए उनको धन की नश्वरता, धन की असारता बताते हुए कबीर कहते हैं, चार दिन अपनी नौबत चले बजाई, इतन को खटिया गड़ीले मटिया, संग न कछु ले जाए। कि मनुष्य इस संसार में आया है, चार दिन के लिए आया है, और चार दिन के लिए वे आया है और वे अपनी नौबत, अपना इतना ऐश्वर्य फैलाता है, नौबत बजती है उसकी, वो अधिक से अधिक धनवान होना चाहता है, वो अधिक से अधिक संग्रह कर लेना चाह रहा है, और परिणाम क्या है कि उसका ये शरीर मिट्टी में जाकर के मिल जाएगा, उसको मिट्टी में गाड़ दिया जाएगा, संग न कछु ले जाए, और वह कुछ भी अपने साथ नहीं ले जा पाएगा। तो ये जो संग्रह करना है ये व्यर्थ है, और इस तरह का जो संग्रह किया हुआ है आज व्यक्ति कर रहा है, कल उसकी मृत्यु हो जाए और वो सब का सब यहीं का यहीं रह जाएगा। तो धन की नश्वरता, संसार की असारता और काल की अवश्यंभाविता बताते हुए कबीर स्वयं अपने जीवन का आदर्श प्रस्तुत करते हुए, स्वयं संतोषी वृत्ति धारण करते हुए और समाज को भी इस ओर प्रेरित करते हैं और समाज को भी यही चेतावनी देते हैं कि संग न कछु ले जाए, कि कोई अपने साथ कुछ नहीं ले जाएगा, तो इसलिए संतोष को धारण करो। तो कबीर ने अपने जीवन को सामने रखते हुए समाज को एक दिशा दी, समाज को एक मार्ग दिया। मित्रों, इसके अतिरिक्त कबीर का व्यक्तित्व जो है वो कबीर बड़े मस्त मौला थे। मस्त मौला से क्या अभिप्राय है कि वो सिर से पैर तक मस्त मौला थे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर के विषय में जो कहा है, मैं वो पंक्तियां आपके सामने रखूंगी कि वे सिर से पैर तक मस्त मौला थे। मस्त मस्त से क्या अभिप्राय? जो पुराने कृत्यों का हिसाब नहीं रखता, वर्तमान कर्मों को सर्वस्व नहीं समझता और भविष्य में सब कुछ झाड़ फटकार कर निकल जाता है। वे मस्त व्यक्ति है कि ना तो, और हम देखते हैं कि संसार में अक्सर मनुष्य क्या करता है, अपने वर्तमान में नहीं जीता, या तो उसे अपने अतीत का अतीत के ही सोचता रहता है कि मेरे साथ क्या हुआ था और पुरानी घटनाओं को याद कर कर के अपने वर्तमान को बिगाड़ता है, या वर्तमान में रहते हुए भी भविष्य की चिंता में लगा रहता है कि भविष्य के लिए वो अधिक संग्रह कर ले, भविष्य में वो ये करेगा, वो उन कल्पनाओं में, उन चिंताओं में खोया रहता है, तो वह अपने वर्तमान को भी बिगाड़ देता है। तो वर्तमान जीवन में ही मस्ती है। तो इस वर्तमान में जियो, जो घटित हो गया वो हो गया, उसकी चिंता करने से क्या लाभ, और भविष्य में क्या होने वाला है उसको हम आज ही क्यों सोचें। तो वर्तमान में जीने वाला व्यक्ति मस्त मौला है। तो इस तरह से कबीर का जो जीवन था वो मस्ती का जीवन था, ना पीछे की चिंता ना आगे की चिंता। और वे तो स्पष्ट शब्दों में कहते हैं, हमन है इश्क मस्ताना, हमन को होशियारी क्या, रहे आजाद या जग में हमन दुनिया से यारी क्या। हमन है इश्क मस्ताना, कि हम तो मस्त है, मस्त रूप में प्रेम करने वाले हैं, हमन है इश्क मस्ताना और हमन को होशियारी क्या। और जो ये होशियारी, जो समाज जो बड़ा चालाक बनता है, चतुराई करता है और होशियार बनते हुए अपने सगे संबंधियों को भी, अपने आस पड़ोस को भी, समाज को भी धोखा देता है, तो वो कहते हैं हमें ये होशियारी, ये चालाकी नहीं आती। रहे आज़ाद या जग में, कि संसार में हम तो आज़ाद पंछी हैं, आज़ाद होकर के रहना चाहते हैं। हमन दुनिया से यारी क्या, और दुनिया से मित्रता करके, दुनिया से प्रेम करके, दुनिया से संबंध जोड़ करके हमें कुछ नहीं मिलने वाला। तो वो मस्ती में जीवन व्यतीत करने वाले, ना भविष्य की चिंता और ना भूतकाल को लेकर के कोई सोच। तो इस तरह से कबीर का जो जीवन था वो मस्त मौला का जीवन था। इसके अतिरिक्त कबीर बड़े निर्भीक स्वभाव के थे, फक्कड़ किस्म के व्यक्ति थे, फक्कड़ किस्म के कवि थे। निर्भीक निडर, कि जो देखा वो स्पष्ट कह दिया, सपाट बयानी है उनके शब्दों में, वे स्पष्ट वक्ता है। सपाट बयानी भी किस रूप में करते हैं कि वे समाज में कहीं भी अनुचित होता हुआ नहीं देख पाते थे, चाहे वो धर्म के नाम पर था, चाहे वे समाज में रूढ़ परंपराओं को लेकर के था, चाहे वो राजनीति के क्षेत्र में था। तो जहाँ कहीं भी कुछ गलत, कुछ अनुचित देखते थे तो उसका डट करके निर्भयता पूर्वक विरोध करते हैं, उनके प्रति विद्रोह का भाव करते हैं और सत्य के जिज्ञासु हैं, सत्य को ढूंढते हैं, सत्य की खोज करने में लगे हुए हैं। और जो सत्य का जिज्ञासु होगा वो मोह ममता से परे होता है, फिर मोह ममता उसको व्याप्त नहीं होती। तो इस तरह से कबीर जो है वो समाज में एक मशाल लिए हुए, क्रांति की मशाल लिए हुए आगे बढ़ते हैं। और वे स्पष्ट शब्दों में कहते हैं, हम घर जारा आपना लिया मुराड़ा हाथ, अब घर जारो तासु का जो चले हमारे साथ। पर उपदेश कुशल बहुतेरे, तो दूसरों को उपदेश देने वाले बहुत लोग होते हैं, पर कबीर जो है पहले स्वयं अपने ऊपर लागू करते हैं। तो वो क्या कहते हैं, हम घर जारा आपना, मैंने अपना घर जला दिया है, अपना सब कुछ छोड़ दिया है, सब समर्पित न्योछावर कर दिया है, और लिया मुराड़ा हाथ, और हाथ में मुराड़ा पकड़ लिया है, और अब घर जारो तासुका, कि जो मेरे साथ चलने के लिए तैयार है, जो इस क्रांति की मशाल को आगे लेकर के बढ़ने के लिए तैयार है, वो मेरे साथ चले, अब मैं उसका घर जलाने को तैयार हूँ। तो जब तक ये भाव, जब तक ये फीलिंग नहीं आती है, तब तक व्यक्ति समाज में सुधार करने का, तब तक व्यक्ति क्रांति के मार्ग में आगे नहीं बढ़ सकता। और कबीर ने अंधविश्वासों को, रूढ़ परंपराओं को तोड़ने के लिए सबसे पहले अपना सर्वस्व समर्पित किया, और वो इसलिए कहते हैं हम घर जा रहो अपना। और मस्त मौला व्यक्ति थे, किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं थी, कोई धन संग्रह करने की वृत्ति नहीं थी। और वे तो साफ स्पष्ट शब्दों में बोलते हैं, कबीरा खड़ा बाजार में मांगे सबकी खैर, न काहू से दोस्ती न काहू से बैर। कबीरा खड़ा बाजार में, कि वो सब, सबके बीच में खड़ा है और सबकी खैर मांग रहा है, सबका कुशल मंगल मांग रहा है। तो ये जो सबका कल्याण की भावना, सब प्राणियों के प्रति समता का भाव रखना, सबके लिए इष्ट कामना करना, ये है मोह ममता से दूर। ये कबीर जैसा व्यक्तित्व ही ये कार्य कर सकता है। तो मांगू सबकी खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से वैर। ना मेरी किसी के साथ शत्रुता है और ना मेरा किसी के साथ मैत्री का संबंध है, ना मेरा कोई दोस्त है ना मेरा कोई दुश्मन है। और जब हम इस तरह से निजत्व और परत्व के भाव से, अपने पराये के भेदभाव से, मैत्री शत्रुता के भाव से ऊपर उठ जाते हैं, तो तब निर्भीक बनते हैं, तब फक्कड़ बनते हैं। और ऐसा व्यक्तित्व कबीर का था। कबीर इस तरह की निर्भीक थे, ऐसा उनका फक्कड़ स्वभाव था। और कबीर में हम देखते हैं अखड़ता बहुत थी, जबकि कबीर के ही समकालीन संत रविदास हुए, कबीर से पूर्ववर्ती नामदेव हुए, वो विनम्र स्वभाव के हैं। दादू दयाल को हम देखते हैं, ये विनम्रता से बात करते हैं, भक्ति की बात कर रहे हैं, विनम्र होकर के बात कर रहे हैं। पर कबीर के व्यवहार में, कबीर के व्यक्तित्व में हमें दो रूप साथ-साथ दिखाई देते हैं। एक और उनकी अखड़ता फक्कड़ता दिखाई देती है, उनकी मस्ती दिखाई देती है, और दूसरी ओर वो एक भक्त रूप में भी सामने आते हैं। अखड़ता कहाँ दिखाई देती है? जब वे योगियों को, सिद्धों को, अवधूतों को, समाज को दिग्भ्रमित करता हुआ देखते हैं। कबीर के समय में नाथ पंथ का खूब प्रचार प्रसार था, सिद्धों का खूब प्रचार प्रसार था, और उस समय योगी जो थे वो योग साधना के माध्यम से सिद्धियाँ प्राप्त कर लेते थे। राख हाथ में लेकर के सोना बना देना, हाथ में मिट्टी पकड़ करके फूल बना देना, हवा में उड़ने लगना, तो इस तरह की वो करामातें, इस तरह की सिद्धियाँ दिखा करके वे लोगों को चमत्कृत भी करते थे और भयभीत भी करते थे। तो लोगों को वो जिस तरह से भयभीत करके या चमत्कृत करके अपने मठ में लाने का प्रयास कर रहे थे या अपने साधना मार्ग में ले जा रहे थे और उनको सही मार्ग से, सही लक्ष्य से भटका रहे थे, तो ऐसे अवधुओं को, ऐसे अवधूतों को वो फटकारते हैं, उनको धिक्कारते हैं, उनकी भर्त्सना तक करते हैं, क्योंकि उन्होंने उनकी साधना को, उनकी उस वाम मार्गी वृत्ति को बड़ी निकटता से जाना था, बड़े समीप से देखा था, स्वयं उस मार्ग पर चलकर देखा और उसकी वास्तविकता को जब जान लेते हैं तो तब वो अवधूतों को विशेष रूप से धिक्कारते हैं और निर्भीक स्वर में उनकी भर्त्सना करते हैं। वे स्वयं कहते हैं, अवधू अक्षर हूँ सो न्यारा, जो तुम पवना गगन चढ़ाओ, करो गुफा में वासा, गगना पवना दोनों बिन से कह गया जोग तुम्हारा। तो ये फटकार लगा रहे हैं उन अवधुओं को कि तुम जो आकाश में चढ़ जाते हो पवन को गगन में मिलाने के लिए, पवन गगन, जो तुम पवना गगन चढ़ाओ, ये पारिभाषिक शब्द है, इनकी व्याख्या के लिए अलग से हम चर्चा करेंगे। अभी मैं इतना ही बता दूं कि योगी जो थे वो अपनी साधना, योग साधना के माध्यम से पवन प्राण वायु को ऊपर की ओर खींच करके और आकाश मार्ग में अपने सहस्र चार चक्र तक ले जाते थे और इस तरह से सिद्धियों से वो सामान्य जनता को, भोली भाली जनता को भटका रहे थे। तो उनको कहते हैं गगना पवना दोनों बिन से, दोनों का जब नाश हो जाता है तो कहाँ गया योग तुम्हारा, तब तुम्हारा वो योग कहाँ चला जाता है। तो सीधे स्पष्ट शब्दों में उनको फटकार लगा रहे हैं। और दूसरी ओर काजियों को, पंडों को, उनको भी फटकारते हैं, क्योंकि काजी धर्म के नाम पर मुसलमानों को दिग्भ्रमित कर रहे हैं और पांडे पंडे जो पंडित हैं वो भी धर्म के नाम पर भोले भाली जनता को, हिंदुओं को दिग्भ्रमित कर रहे हैं। तो दोनों को ही वो अब भर्त्सना करते हैं, दोनों की, दोनों की अवमानना करते हैं। वे स्वयं पंडितों और काजियों को फटकार लगाते हुए कहते हैं, न जाने तेरा साहब कैसा है, मस्जिद भीतर मुल्ला पुकारे, क्या साहब तेरा बहरा है, चींटू के संग नेवर, चींटी के पग नेवर बाजे, सो भी साहब सुनता है। पंडित होए के आसन मो लंबी माला जपता है, अंतर तेरे कपट कप, कतरनी, सो भी साहब लगता है।
तो देखिए इस पद में वे पंडित को भी फटकार रहे हैं और मुल्ला को, काजी को भी फटकार रहे हैं कि इस्लाम धर्म में क्या था कि वो मस्जिद में जा कर के जोर जोर से अजान देते थे, नमाज पढ़ते थे और वहाँ उनको फटकारते हुए कहते हैं कि क्या तुम्हारा साहब, क्या तुम्हारा अल्लाह बहरा है जो तुम इतनी जोर जोर से अजान देते हो। तो मस्जिद भीतर मुल्ला पुकारे, क्या साहब तेरा बहरा है, क्या साहब, क्या तुम्हारा अल्लाह, क्या तुम्हारा ईश्वर बहरा है, वो उसके सुनाई नहीं देता जो तुम जोर जोर से जो चिल्लाते हो। और इसके लिए वो स्वयं कहते भी हैं कि मस्जिद चढ़ी मुल्ला बांग दे बहरा हुआ खुदा है, कि मस्जिद के चढ़ के ऊपर चढ़ करके मुल्ला जो है वो बांग देता है, मुर्गे की तरह बांग देता है, तो क्या तुम्हारा खुदा बहरा हो गया है। और ईश्वर जो है वो तो चींटी, छोटे से छोटे प्राणी के पैरों में बंधे हुए पायल, नेवर की पायल की आवाज़ को, उस छोटे से घुंघरू की आवाज़ को भी ईश्वर सुन लेता है। तो ईश्वर तो सब कुछ सुनने वाला है, साहब तो सब सुनता है। तो जोर जोर से आजान देने से, जोर जोर से चिल्लाने से कोई खुदा तुमसे प्रसन्न नहीं होने वाला। इसी तरह से पंडितों को भी फटकारते हैं, वो जो माला जपते हैं, मूर्ति पूजा करते हैं, तो कबीर उसका भी विरोध करते हैं कि पंडित होए के आसन मो लंबी माला जपता है, कि केवल हाथ में लंबी माला लेकर के और जाप करने से कुछ नहीं होगा। समाधान विकल्प क्या देते हैं? अंतर तेरे कपट कतरनी, अंतर मन को शुद्ध करने की आवश्यकता है, अंतर मन को पवित्र करने की आवश्यकता है, आचरण शुद्ध करने की आवश्यकता है। हृदय के भीतर अगर कपट भरा हुआ है, छल कपट भरा हुआ है, तो ईश्वर प्राप्त तो भी साहब लगता है। तो भगवान ईश्वर जो है वो तो हृदय के कपट को, तुम्हारे अंतर मन में छिपे हुए छल कपट को भी देख रहा है। तो बाहर जो तुम माला जप रहे हो, इससे ईश्वर प्रसन्न होने वाला नहीं है। ऐसे ही एक और जगह भी कबीर कहते हैं, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, तासे तो चक्की भली पीस खाए संसार। तो इस तरह से कबीर जो है वो पंडितों को, काजियों को, अवधूतों को, सबको फटकार लगाते हैं, सबको भर्त्सना करते हैं, सबकी मतलब वो ऐसा निर्भीक स्वभाव से युक्त हैं कि वे समाज में कुछ भी अनुचित होता हुआ, जो समाज को पतन की ओर ले जाने वाला हो, जो समाज की प्रगति में बाधक हो, वे होता हुआ नहीं देख पाते और इसीलिए वे स्पष्ट शब्दों में उसका विरोध करते हैं। इसके अतिरिक्त इस तरह से हमने देखा मित्रों कि जो कबीर का व्यक्तित्व है वे बहुआयामी व्यक्तित्व है और कबीर में स्वानुभूति का, एक सहज प्रतिभा का ऐसा मेल है कि उस प्रतिभा के समक्ष वे ज्ञान की चरम पराकाष्ठा को पहुंच जाते हैं और वो जिस रूप में, जिस सहज शब्दों में उस सहज परमात्मा का बखान करते हैं, सहज भक्ति की बात करते हैं, सहज आचरण की बात करते हैं, सहज करनी, कथनी और रहनी की बात करते हैं, वह समाज को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, वे समाज के दिल को छू लेता है। और इस तरह से मित्रों कबीर का जो व्यक्तित्व था वे साधारण जनता से, आम जनता से लेकर के धनवान को, पूंजीपति को, साहित्यकार को, बड़े से बड़े विद्वान को भी आकर्षित करने वाला रहा है। और उनके व्यक्तित्व में अद्भुत विरोधी तत्वों का भी एक सामंजस्य देखने को मिलता है। एक और उनके व्यक्तित्व में फक्कड़पना है, मस्त मोला है, तो दूसरी ओर उनके व्यक्तित्व में निर्भीकता है। और जब वो ईश्वर की भक्ति की बात करते हैं तो उनके स्वभाव में, उनके व्यक्तित्व में जो विनम्रता दिखाई देती है, जो भक्त की संवेदना दिखाई देती है, वे अद्भुत है, वे विलक्षण है। तो मित्रों, इस तरह से हमने कबीर के व्यक्तित्व को जानने का कुछ प्रयास किया। अब हम चर्चा करेंगे कबीर के काव्य को लेकर के कि उनकी रचनाएं कौन सी हैं। जैसा कि मित्रों मैंने पहले ही बताया कि उन्होंने अपने आप स्वयं कुछ नहीं लिखा था, मसी कागज छुई हो नहीं, वे तो मौखिक उपदेश दिया करते थे, मौखिक वाचन किया करते थे। चबूतरे पर बैठ गए, मोहल्ले में बैठ गए, कहीं भी बैठ गए या चर वस्त्र बुन रहे हैं तो उनके मुंह से अपने आप साखियां पद निकला करते थे और जो आसपास लोग थे वो उनको सुनते थे। और धीरे-धीरे लोग उनकी वाणी से इतने अधिक आकर्षित होने लगे कि उनके स्वयं शिष्य बनने लग गए और कबीर के शिष्यों की एक संख्या बढ़ने लगी। कबीर ने स्वयं पंथवाद का विरोध किया, वो किसी पंथ को नहीं मानते थे, वे पंथवाद का विरोध करते हैं, परंतु कबीर की मृत्यु के बाद उनके जो शिष्य थे उन्होंने कबीर पंथ चलाया और आज अनेक कबीर पंथी मिलते हैं और अलग-अलग उनकी शाखाएं, वो उनका कबीर पंथ जो है अनेक शाखाओं में विभक्त हो चुका है। तो कबीर के जो साखियाँ हैं, उनके जो शब्द हैं, उनकी जो वाणी है, वो, वो हस्तलिखित रूप में उनके शिष्यों द्वारा संकलित की गई कबीर की मृत्यु के बाद। और उनके शिष्यों में भी मुख्य शिष्य थे भगवान दास और जगन्नाथ। और इन्होंने, इनमें से जो भगवान नाथ थे, उन्होंने कबीर की वाणी को एक गुरु ज्ञान के रूप में संग्रहित किया और बीजक नाम से उसका संकलन किया और कबीर की वाणी को एक पूज्य ग्रंथ के रूप में उसको सम्मान दिया गया। तो कबीर का जो मुख्य ग्रंथ है वो बीजक माना जाता है। बीजक में रमैनी, सबद, साखी, कहरा, बसंत, बेली, बिरहुली, चांचरी, हिंडोला, चौंतीसा, विप्रमतीसी आदि अनेक काव्य रूप मिलते हैं। और इन जो ये अलग-अलग काव्य रूप हैं, इनमें से जो रमैनी है, रमैनी कबीर पंथ में अधिक प्रसिद्ध है। रमैनी में साखियाँ भी है, रमैनी में सबद भी है, पर रमैनी का जो पाठ है वो कबीर पंथ में ज़्यादा चलता है। बीजक कबीर पंथ में अधिक मान्य है और जो साखियाँ और सबद हैं वो साहित्य जगत में, साहित्यकारों के बीच में उनकी मान्यता अधिक है। और जिस तरह से रामायण और या भगवत गीता पवित्र ग्रंथ, पूज्य ग्रंथ के रूप माना जाता है, उसी तरह से कबीर पंथियों में बीजक जो है वो मुख्य पूज्य ग्रंथ के रूप में उसको मान्यता है। और कबीर कबीर पंथी जो है वो इस ग्रंथ की प्रतिदिन पूजा करते हैं। और कबीर पंथ में जो दीक्षा प्राप्त करता है तो उनको बीजक से ही मंत्र प्रदान किया जाता है। तो इस तरह से कबीर पंथ में बीजक की अधिक मान्यता है। अब कबीर की जो साखियाँ थी, जो सबद थी, जो उनके शिष्यों ने उनकी मृत्यु के बाद अपने हाथ से लिखा और वह हस्तलिखित प्रतियां अलग-अलग मठों में, अलग-अलग शाखाओं में, अलग-अलग संप्रदायों में रखी गई। और आगे चल कर के जब विद्वानों ने उनके ऊपर, कबीर के ऊपर शोध किया, तो शोध करने पर जहाँ इधर उधर हस्तलिखित प्रतियां उपलब्ध थी उनका संग्रह करके कबीर ग्रंथावलियों को प्रकाशन करवाया। और इस विषय में विशेष श्लाघनीय प्रयास रहा वेलवेडियर प्रेस इलाहाबाद का और नागरी प्रचारिणी सभा काशी का। इन दोनों संस्थाओं ने, वेलवेडियर प्रेस ने भी कबीर की जो शब्दावली थी, कबीर की जो साखियाँ थी या कबीर के शब्द थे, उनका संग्रह किया संत बाणी संग्रह के नाम से और बेलवेडियर प्रेस इलाहाबाद से इसका प्रकाशन हुआ। और संत बाणी संग्रह में अनेक संतों की वाणियाँ संग्रहित हैं और जिनमें कबीर की वाणी भी मुख्य रूप से संग्रहित है। इसके अतिरिक्त नागरी प्रचारिणी सभा से डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने कबीर की हस्तलिखित प्रतियों को एकत्रित करके और उसका कबीर ग्रंथावली के नाम से संपादन किया। इसके पश्चात गुरु नानक देव के जो उपदेश थे, नानक की जो वाणी थी या नानक से पूर्व जो संत हुए, नामदेव थे, धन्ना थे, पीपा थे, सेना थे या कबीर रविदास आदि थे, तो इन सब की वाणियों का संकलन आदि ग्रंथ में, गुरु ग्रंथ साहब में गुरु अर्जुन देव ने किया था। उसमें कबीर के साखियाँ, कबीर के बहुत से पद संकलित हैं। तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने गुरु ग्रंथ साहब से उन पदों का, उन साखियों का संकलन कर ले करके उनको संग्रहित किया संत कबीर के नाम से और साहित्य भवन इलाहाबाद से इसका प्रकाशन कराया गया। इसी तरह से आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर के कुछ चुने हुए पदों को लेकर के कबीर नाम से उनका संग्रह किया, जो राजकमल प्रकाशन दिल्ली से प्रकाशित हुआ। ऐसे ही प्रयाग से डॉक्टर पारसनाथ तिवारी थे, जो डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त के ही शिष्य थे और उनके निर्देशन में उन्होंने अपना शोध कार्य किया कबीर पर और उन्होंने कबीर के हस्तलिखित प्रतियों का संग्रह करके कबीर ग्रंथावली का संपादन किया। यद्यपि डॉक्टर पारसनाथ तिवारी ने खूब परिश्रम किया इस वाणी का संग्रह करने में, पर डॉक्टर माता प्रसाद गुप्त उतना संतोषजनक अनुभव नहीं कर पाए और उन्होंने स्वयं आगे चल करके कबीर की वाणी का संग्रह किया कबीर ग्रंथावली के नाम से और ये प्रामाणिक प्रकाशन आगरा से प्रकाशित हुआ। इसके अतिरिक्त अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने कबीर वचनावली नाम से कबीर की वाणी का संग्रह किया और बेलवेडियर प्रेस इलाहाबाद से भी कबीर की शब्दावली चार भागों में प्रकाशित हुई है। तो इस तरह से मित्रों, हस्तलिखित प्रतियों का संग्रह करके अनेक विद्वानों ने उसे प्रकाशित करने का प्रयास किया है और आज हमारे सामने कबीर की साखियाँ, कबीर के शब्द और कबीर बीजक ये सारा उपलब्ध है। तो आज मित्रों हमने कबीर के व्यक्तित्व और उनके काव्य पर चर्चा की। धन्यवाद।
और इस साथ हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. Vineeta Kumari को। मित्रों, हम यही चाहते हैं कि आपकी प्रतिक्रियाएं, आपके सुझाव हम तक ज़रूर पहुँचे। हमारी ईमेल आईडी है info dot C C at the rate N I C dot in. आप सभी से पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। नमस्कार विनीता जी।
नमस्कार गीतिका जी।